Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी compliances के बारे में, यानी कि legal compliances क्या होते हैं, इनकी ज़रूरत क्यों है, इससे सेफ्टी का क्या लेना देना है, और ये legal compliances हैं इनके क्या लॉज होते हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं, क्या रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, इसके क्या रूल्स होते हैं, क्या स्टैंडर्ड्स होते हैं, गवर्नमेंट से इसका क्या रिलेशन है, ठीक है, regulations क्या होते हैं और policies क्या रहती हैं। तो इन सब के बारे में मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि कोई भी वर्क प्लेस है उससे legal compliances का क्या रिलेशन है, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले legal compliances क्या होता है इसके बारे में आपको बताती हूँ। देखिए, legal compliances जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो भी आपके वर्क प्लेस पे आप काम कर रहे हो वहाँ का श्योरिटी, एक प्रूफ होना, जो भी वर्क आपके यहाँ किया जा रहा है वो इस तरीके से किया जा रहा है कि आपके जो भी आसपास का इन्वायरमेंट है वो हार्म नहीं हो रहा है। जो भी चीज़ें आप उसमें अप्लाई कर रहे हैं उससे बाहर के लोगों को नुकसान नहीं हो रहा है, जो पीपल वहाँ वर्क कर रहे हैं उनको कोई नुकसान नहीं हो रहा है, पूरी सेफ एंड सिक्योर जो वर्किंग है वो चल रही है, ठीक है, ये हो गया। अब इसके कुछ रूल्स बनाए गए हैं कि इस तरीके से ये रूल्स हम फॉलो करते हैं। अब मान लीजिए आपकी कोई भी इंडस्ट्री है, वो उसको अब परमिशन किससे लेनी होगी, गवर्नमेंट से उसको परमिशन लेनी होती है कि हमारे यहाँ ये ये वर्क जो हुआ है बिल्कुल सेफ्टी से हो रहा है, क्योंकि इन्वायरमेंट अगर हार्म होगा तो गवर्नमेंट तो ऑब्जेक्शन उठाएगी ना कि इस कन, कन, जो कंपनी है इस इंडस्ट्री से ऐसी ऐसी चीज़ें आ रही हैं बाहर कि जिससे लोगों को हार्म हो रहा है, तो इसका ज़िम्मेदार कौन होगा? आपके साथ साथ गवर्नमेंट को भी तो चेक करना होगा ना कि क्यों आ रहा है, कहाँ से आ रहा है। तो क्या होता है, वहाँ से लोग चेक करते हैं कि जितनी भी हमारी policies हैं वो फॉलो हो रही हैं या नहीं। अगर आप अपनी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो वहाँ से कोई भी ऐसा water pollution, air pollution, noise pollution नहीं होना चाहिए। जो भी वर्क हो रहा है उसका सेफ्टी से वर्क होना चाहिए अगर वो चेक करने आते हैं तो। तो legal compliances follow करने के लिए इंडस्ट्री में बनाई जाती हैं policies. अब उन policies पे वर्क करना है सबको। अब ये कौन चेक करेगा? तो इसीलिए कंपलसरी होता है हर इंडस्ट्री में कि fire and safety officer होना ज़रूरी है। अब क्यों ज़रूरी है ये चीज़ें तो आपकी कंपनी में जो लोग वर्क कर रहे हैं वो भी देख सकते हैं। अब मान लीजिए किसी मशीन पे वर्क हो रहा है, जो वहाँ का वर्कर है और उसके ऊपर का जो हेड है वो हेड ही बना दे, चेकलिस्ट बना दे कि नहीं हमारे यहाँ तो ये सारा सेफ्टी से हो रहा है, नहीं ना, पर उसका नहीं माना जाएगा, ज़रूरी है वो सच ही बोले, ऐसा नहीं है ना। तो इसीलिए fire and safety officer रखा जाता है जिसका प्रोडक्शन से कोई लेना देना ना हो। इसीलिए एक सेपरेट बॉडी जो कि है fire and safety officer, उसको रखा जाता है कि वो ठीक से चेक करे और सारी चीज़ें मेंटेन करे। अब आपके यहाँ जो भी terms and conditions apply हो रही हैं, जो भी आप policies ले रहे हो, उनका प्रूफ भी तो होना चाहिए, जिससे कोई बाहर का अगर आपकी इंडस्ट्री में आके चेक करता है तो आपके पास क्या प्रूफ है।
तो उस प्रूफ को दिखाने के लिए आपके पास डॉक्यूमेंट्स तो होने चाहिए ना कि ये मेरा डॉक्यूमेंटेशन है। अब देखिए, डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करना ये सारा लॉ में आता है, ठीक है। Legal compliances के अंदर ये आता है कि हाँ, हमारे यहाँ जो भी वर्क हो रहा है उसके पास हमारे पास प्रूफ है और हमारे यहाँ ये फॉलो हो रहा है। फ़ोटोज़ हैं, कुछ फ़ोटोज़ भी आपको क्लिक करके रखने होते हैं कि देखिए हमने इस काम को इतनी सेफ्टी से किया था। पहले आपको क्या करना होगा, डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो प्रिपेयर करके रखने होंगे। जो भी आप सेफ्टी से रिलेटेड कर रहे हैं, क्लीननेस से रिलेटेड कर रहे हैं, साफ़ सफाई से लेकर के जो भी आप अप्लाई कर रहे हैं कि जिससे दूसरों को हार्म ना हो, कोई एक्सीडेंट ना होने पाए, उन सब के डॉक्यूमेंटेशन तैयार होने चाहिए। और ये काम है फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर का। सेफ्टी ऑफिसर ये सारी चीज़ें करेगा, ठीक है। उसके बाद जो भी आप कर रहे हो इंडस्ट्री में वो बिल्कुल फॉलो होना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल गवर्नमेंट रिपोर्ट तैयार होनी चाहिए, फॉर्म फिल होने चाहिए कि आपने ये ये वर्क किया था, जो भी वहाँ से फॉर्म आते हैं वो। और अगर कोई डॉक्यूमेंट्स, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट आपने बना दिए और कोई चेक करने आता है तो आपके पास प्रूफ होना चाहिए जो भी एक्टिविटीज़ आपने की हैं अपने प्रिवेंशन से रिलेटेड, सेफ्टी से रिलेटेड, क्लीननेस से रिलेटेड, वो सारे प्रूफ होने चाहिए, फ़ोटोग्राफ्स होने चाहिए जिससे आप दिखा सकें, ठीक है। तो ये बात होगी अपने डॉक्यूमेंट्स की कि अगर आप legal compliances कर रहे हैं तो आपकी जो पॉलिसीज़ हैं और फिर गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं वो सब आप फॉलो कर रहे हैं या नहीं, इनका प्रूफ होना चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए। इसलिए फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर को रखा जाता है कि वो सारी चीज़ें चेक करे और बिल्कुल जो भी डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करे वो एकदम सच होना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि उसमें कुछ भी झूठ हो तो कोई एक्शन ले सकते हैं आपके ऊपर अगर आप पकड़े जाते हैं तो। तो ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। अब ये आप कर रहे हैं तो आपको ऑडिट्स भी तो कराने होंगे। जब ऑडिट होते हैं तब ये सारी चीज़ें चेक करवाई जाती हैं कि हमारे हमने ये किया, ये किया, ये किया। अब अगर बाहर से आपका कोई भी इंडस्ट्री चेक करने आता है, अगर आपके यहाँ वर्क अच्छे से किया जाता है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्वालिटी पर ध्यान नहीं देते, क्वांटिटी पर ध्यान देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, पर हमें क्वांटिटी पे ध्यान नहीं देना है, क्वालिटी पे ध्यान देना है। जिस भी इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हैं हमें क्वांटिटी पे ध्यान देना नहीं होता है, क्वालिटी पे ध्यान देना होता है। हमें जो भी वर्क करना है वो बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। पर ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, अगर वो केयरफुल नहीं है अपने वर्क को लेके तो वो उल्टा कर देते हैं। ऐसा नहीं करना है, ठीक है। अब अगर आपके यहाँ सारे रूल्स फॉलो हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, तो क्या होगा, आपकी कंपनी की रेपुटेशन बढ़ जाएगी कि उस कंपनी में इतने अच्छे से काम किया जा रहा है, सारी सेफ्टी मेंटेन की जा रही है, वहाँ के लोग क्वालिटी पर ध्यान देते हैं। तो उसके बाद क्या होगा, जो अदर क्लाइंट्स रहते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी को आपको अपना प्रोजेक्ट देना हो तो वो आपको प्रोजेक्ट देगा ईजीली, क्योंकि आपके पास ये सर्टिफिकेट भी है, वो सर्टिफिकेट है। अगर आप अच्छे से सफाई रखते हैं तो आपके पास सभी सर्टिफिकेट होंगे, है ना। क्वालिटी अगर आप अच्छे से रखते हैं तो आपके पास क्वालिटी सर्टिफिकेट होगा, ठीक है। मैनेजमेंट अच्छा रखते हैं, मैनेजमेंट से रिलेटेड सर्टिफिकेट रहेंगे आपके पास। जो भी चीज़ मतलब आप करते हैं उन सबके सर्टिफिकेट रहेंगे, तो आप आगे दिखा सकते हैं कि देखिए हमारी कंपनी के पास ये भी है, ये भी है, ये भी है। तो इससे क्या आप अपनी कंपनी की, अपनी इंडस्ट्री की रेपुटेशन भी बढ़ा सकते हैं।
ठीक है। देखिए, इसमें यही बताया गया है कि अगर आप ये सारी चीज़ें अप्लाई करते हैं और Compliances ऑडिट होते हैं, उसके बाद अगर कोई भी चीज़ चेक की जाती है तो आपकी इंडस्ट्री अगर सारी चीज़ों में पास होती है तो आपको सर्टिफिकेट्स मिलते हैं कि आपका जो इंडस्ट्री में वर्क है वो अच्छे से चल रहा है, क्वालिटी अच्छी है, ठीक है। तो जब वो मिलता है तो आपकी कंपनी की इंडस्ट्री की रेपुटेशन ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। अब कुछ ऐसे रूल्स हैं जो फैक्ट्री एक्ट में लिखे गए हैं, ठीक है। फैक्ट्री एक्ट में कुछ ऐसे रूल्स लिखे गए हैं जो सेफ्टी से रिलेटेड है और जिनको चेक करना काम होता है फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर का। अब वो क्या क्या है, किस सेक्शन में लिखे गए हैं, ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए, फैक्ट्री एक्ट है, एज पर फैक्ट्री एक्ट 1948 के अंतर्गत सेक्शन 11 में आता है cleanliness cleanliness in every factory, ठीक है। हर फैक्ट्री में साफ़ सफाई होनी चाहिए, ठीक है। फिर dispose of effluents and wastage, इसमें क्या है, कोई भी कचरा है उसका क्या समाधान आप कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं वेस्ट जो है वो आप बाहर फेंक रहे हो, ऐसा तो नहीं है। अब आप कहीं डिस्पोज कर रहे हैं तो कहाँ कर रहे हैं, वो सारे प्रूफ उन्हें देना। आप जहाँ भी वर्क कर रहे हैं ऐसा तो नहीं वहाँ से खूब सारी हीट रिलीज़ हो रही है जिसकी वजह से टेम्परेचर पर इफेक्ट पड़े, वो सारा आपको देखना है। सेक्शन 14 में दिया गया है। जो भी आपके यहाँ से धुआँ निकल रहा है, डस्ट निकल रही है, वो ऐसा तो नहीं उसकी वजह से इन्वायरमेंट को हार्म हो रहा हो, तो इसके लिए आप क्या एक्शन ले रहे हैं वो भी आपको बताना होगा। उसके बाद आपके जो भी ड्रिंकिंग वाटर है वो आपका कैसा है, ऐसा तो नहीं जो वर्कर काम कर रहे हैं उनको आपके लिए अच्छा पानी प्रोवाइड ना करा रहे हो। तो इस तरीके से सारे सेक्शंस जो हैं, ओवर लाइट ओवर क्राउडिंग मतलब ज़्यादा भीड़ भाड़ और ज़्यादा भीड़ भाड़ तो नहीं करके रखी है आपने, लाइटनिंग कैसी है आपकी इंडस्ट्री की, ठीक है। ये सारी सेक्शंस जो हैं वो फैक्ट्री एक्ट में लिखे गए हैं कि ये ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करनी है और गवर्नमेंट अथॉरिटी के अकॉर्डिंग उनके और भी लॉज होते हैं जो आपको फॉलो करने होते हैं, ठीक है। जैसे कि आप अगर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हैं तो आप क्या यूज़ कर रहे हैं, उसकी परमिशन आपने ली है या नहीं, कितनी इलेक्ट्रिसिटी आप यूज़ कर रहे हैं, इसका भी तो होना चाहिए ना रिकॉर्ड कि आपकी एक इंडस्ट्री आप इतने इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करेंगे तो इसकी परमिशन लेना आपने ले रखी है या नहीं। ये सारी चीज़ें इस लॉज में क्या होती हैं, इंक्लूड रहती हैं। और उसके बाद आपको चेकलिस्ट बनानी होती है और उसे चेक करना होता है कि हाँ ये चीज़ हमारा हम फॉलो कर रहे हैं, ये हम फॉलो कर रहे हैं, ये हम फॉलो कर रहे हैं। उसके बाद एक डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर होता है जिस जिसको क्या कभी भी अगर चेक होता है तो आप पेश कर सकते हैं कि हाँ हमने ये किया था, हम ये कर रहे हैं, हम ये फॉलो कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। और आपकी इंडस्ट्री जो है, जो भी आपकी वर्क प्लेस है, उसकी जो भी काम हो रहा है उस पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और उसकी रेपुटेशन भी बढ़ जाएगी अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करते हैं तो। और सेफ्टी भी मेंटेन रहेगी अगर हम ये लॉज फॉलो करते हैं तो। सो, ये था आज legal compliances के ये क्यों इम्पोर्टेंट है और फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर का इंडस्ट्री में होना क्यों ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि गवर्नमेंट से अगर आपको परमिशन मिले और चेक होता है तो वो पूछेगा आपके यहाँ का कौन है सेफ्टी ऑफिसर, किसने ये मेंटेन किया है, तो ये सारी चीज़ें आपको बतानी होती हैं। So thank you.